अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी के इस नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास टेंथ मैथमेटिक्स का मॉडल पेपर और उसके साथ साथ पेपर का पैटर्न हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सब कुछ मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा कितने क्वेश्चंस आपको एक मार्क्स वाले आ जाएंगे, कितने दो मार्क्स वाले आ जाएंगे, कितने तीन मार्क्स वाले आ जाएंगे, कितने आपको जो है वो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस आ जाएंगे और किस चैप्टर से कौन से वाले क्वेश्चंस आपके आने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर लेना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो मैथ का पेपर पहले आपको जो है एटी मार्क्स का आ जाएगा, टाइम आपको जो है वो तीन घंटे का दिया जाएगा। अब एटी मार्क्स का पेपर जो है वो चार पाँच सेक्शंस में यहाँ पे आने वाला है, वो यहाँ पे आपको समझना वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे है। चार सेक्शंस का आपका पेपर आ जाएगा A B C and D. Total आपको जो है वो ट्वेंटी फोर्टी क्वेश्चंस यहाँ पे पेपर में आ जाएंगे। फोर्टी क्वेश्चंस, कुछ इसमें लॉन्ग आंसर टाइप होंगे, कुछ शॉर्ट आंसर टाइप होंगे, कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन या जिसको हम एक मार्क्स वाले जो है वो very short answer type question आ जाएंगे। तो पहले सेक्शन वन आपका जो है उसमें आपको बीस क्वेश्चन आने वाले हैं। बीस क्वेश्चन आपको जो है वो एक एक मार्क्स वाले यहाँ पे आने, जिनका आंसर आपको जो है वो एक एक लाइन में लिखना पड़ेगा या कोई उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। तो टोटल यहाँ पे बीस क्वेश्चन आपको आ जाएंगे सेक्शन ए से, जिनका आपको एक एक मार्क्स आ जाएगा, ठीक, यानी कि टोटल बीस मार्क्स यहाँ पे आपको उस वाले सेक्शन से आने वाले हैं, बीस क्वेश्चंस आ जाएंगे। उसके बाद दूसरा सेक्शन आपको आ जाएगा जिसमें आपको दो मार्क्स वाले क्वेश्चंस आ जाएंगे। तो दो मार्क्स वाले क्वेश्चन आपको टोटल छह क्वेश्चंस आ जाएंगे और छह को दो दो मार्क्स करके बारह मार्क्स आपको जो है वो उस सेक्शन से आ जाएंगे। सेक्शन बी जो आपका रहने वाला है उसमें आपको छः मार्क छः क्वेश्चंस आ जाएंगे। छः क्वेश्चंस का यहाँ पे हर क्वेश्चन का दो मार्क्स आपका रहने वाला है, टोटल छः आ जाएंगे तो बारह मार्क्स वहाँ से आ जाएंगे। उसके बाद तीसरा सेक्शन जो आपका रहने वाला है सेक्शन सी, सेक्शन सी से आपको जो है वो आठ क्वेश्चंस आ जाएंगे तीन मार्क्स वाले, ठीक, आठ क्वेश्चंस आपको सेक्शन सी से आ जाएंगे तीन मार्क्स वाले। और जो है फिर आपका लास्ट पे आ जाता है सेक्शन डी, इसमें आपको छः क्वेश्चंस आ जाएंगे चार मार्क्स वाले, ठीक, जो लॉन्ग आंसर टाइप जिनको आप कहते हैं, तो छः क्वेश्चंस वहाँ से आपको आ जाएंगे चार मार्क्स वाले। अब यहाँ पे बात आ जाती है आपके जो क्वेश्चंस आ जाएंगे उनमें आपको और पार्ट किन किन क्वेश्चंस में दिया जाएगा। देखिए पहले जो आपको सेक्शन वन से बीस क्वेश्चंस आ जाएंगे जिनको आपको एक एक मार्क्स वाला आंसर लिखना पड़ेगा, उनमें आप में से किसी भी दो क्वेश्चंस में आपको आर पार्ट दिया जाएगा। कोई भी दो क्वेश्चंस होंगे जिनमें आपको आर पार्ट दिया जाएगा, बाकी के जो भी होंगे उनको आपको पूरे के पूरे करने पड़ेंगे। उसके बाद तीन मार्क्स वाले जो क्वेश्चंस आपके होंगे उनमें भी आपको दो क्वेश्चंस को जो है वो आर पार्ट रखा जाएगा। जो तीन मार्क्स वाले क्वेश्चंस होंगे उनको दो क्वेश्चंस को आपको आर पार्ट रखा जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जो आपको फिर लॉन्ग आंसर टाइप होंगे जो चार मार्क्स वाले होंगे उनमें से भी आपको तीन क्वेश्चंस को यहाँ पे आर पार्ट रखा जाएगा। तो इस तरीके से आपका पेपर का पैटर्न आ जाएगा। अब यहाँ पे हम जो वो पेपर का पैटर्न और आपका मॉडल पेपर जो वो यहाँ पे समझ लेंगे या Guess Paper आप समझ लो। ये आपका रहा सेक्शन ए, जिससे आपको जो है वो मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन या एक आंसर वाले क्वेश्चन या एक मार्क्स वाले क्वेश्चन आपको आ जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे इस तरीके का क्वेश्चन आ जाएगा। ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको जो है वो question the HCF of two and eleven is, options आपके पास हैं two, eleven, twenty two and one. इनमें से जो भी राइट होगा वो आपको यहाँ पे लिख लेना है अपनी आंसर शीट पे। उसी तरह से नीचे आप आ जाओगे, देख लीजिए ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन ही है। इसमें आपको जो है वो लगभग दस बारह ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ जाएंगे और उसके सौ दस क्वेश्चन यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव टाइप आ जाएंगे और दस क्वेश्चंस में आपको जो है वो फिर डैश पाँच में होंगे और उसके साथ साथ कुछ में ट्रू फॉल्स वाले होंगे। तो टोटल यहाँ पे एक मार्क्स वाले आपको बीस क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं। यहाँ तक आपको जो है वो एक एक मार्क्स वाले आ जाएंगे। इसमें मैंने पहले आपको बोला दो क्वेश्चंस को यहाँ पे आपको आर पार्ट आ जाएगा। जैसे यहाँ पे आप देख लोगे सिक्सटीन वाले क्वेश्चन को यहाँ पे आपको आर पार्ट आया है और उसके साथ साथ ऊपर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी को, थर्टीन को यहाँ पे आपको आर पार्ट आया है। तो दो पार्ट्स में आपको आर पार्ट मिलेगा और बाकी में जो वो आपको कंपलसरी करना होगा और दस आपको एमसीक्यूज आ जाएंगे और दस में से फिर आपको जो है वो बाकी के जो दस रहते हैं उसमें तीन चार में आपको डैश आ जाएंगे और कुछ में आपको जो है वो आंसर लिखना पड़ेगा। Right one application of trigonometry या स्टेट पाइथागोरस थ्योरम, एक एक लाइन में उसका आंसर आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद जब हम सेक्शन सी टू पे चलेंगे दो मार्क्स वाले क्वेश्चन पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं दो मार्क्स वाले क्वेश्चन, इसमें भी मैंने आपको बोला था दो क्वेश्चन को आपको यहाँ पे आर, एक क्वेश्चन को यहाँ पे आपको आर पार्ट आने वाला है, वो भी यहाँ पे आप देख लीजिए। इस वाले क्वेश्चन को आपको आर पार्ट आने वाला है। दो मार्क्स वाले क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा आपको इलॉबरेट करके आंसर लिखना पड़ेगा, दो या तीन लाइंस में आंसर लिखना पड़ेगा, ज्यादा लंबा लिखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद सेक्शन सी आपका यहाँ पे रहने वाला है। सेक्शन सी में आपको तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन हो जाएंगे। सेक्शन सी में तीन मार्क्स वाले आपको सात क्वेश्चन, सात आठ क्वेश्चन आ जाएंगे। इसमें आपको तीन क्वेश्चंस को आर पार्ट दिखेगा, यहाँ पे एक क्वेश्चन को आपको आर पार्ट दिखा, उसके साथ साथ नीचे यहाँ पे एक और क्वेश्चन को आपको आर पार्ट दिख रहा है और यहाँ पे तीसरे क्वेश्चन को आपको आर पार्ट दिख रहा है, यानी कि तीन क्वेश्चंस को यहाँ पे आपको आर पार्ट होगा, बाकी आपको जो है वो कंपलसरी करने ही करने पड़ेंगे। पहले मैंने वीडियो में बोला आपको दो मार्क्स वाले कितने आ जाएंगे, एक मार्क्स वाले कितने आ जाएंगे और चार मार्क्स वाले कितने आ जाएंगे। उसके बाद सेक्शन डी आपका यहाँ पे रहने वाला है, जो आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आ जाएंगे। इसमें आपको छह क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक, छह क्वेश्चन आपको आ जाएंगे, छह में से हर क्वेश्चन को आपका चार मार्क्स में लिखना पड़ेगा। इसमें यहाँ पे आपको तीन क्वेश्चंस को आर पार्ट आ जाएगा। ये पहले वाला क्वेश्चन को आर पार्ट है, इधर दूसरे वाले क्वेश्चन को आपको आर पार्ट देख रहा है, दिख रहा है और उसके बाद इस वाले क्वेश्चन को यहाँ पे आपको आर पार्ट दिख रहा है, यानी कि तीन चार क्वेश्चंस का यहाँ पे आपको आर पार्ट देखने को मिलेगा और दो तीन आपको कंपलसरी करने ही करने पड़ेंगे, यानी कि तीन में आपको आर पार्ट होगा और बाकी करने ही करने। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कंफ्यूजन रहता है स्टूडेंट्स का कि आर पार्ट किस हिसाब से करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव आप देख रहे हो, इसमें आपको दो क्वेश्चन है, ये और ये, इन्हीं दो में से आपको आर पार्ट है, आप ये ऊपर वाला करो या नीचे वाला, ऐसा नहीं है कि इनमें आप कर लोगे, आपको इन्हीं दो में आर पार्ट है, इन दो में से कोई एक करना पड़ेगा। उसके साथ साथ अगर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्टी सिक्स देख लोगे, ये आपको करना ही करना है कंपलसरी, इसमें आपको आर पार्ट नहीं है। थर्टी सेवन में यहाँ पे आपको आर पार्ट देखने को मिलेगा, थर्टी एट में यहाँ पे आर पार्ट आपको नहीं है, उसके बाद थर्टी एट में आपको आर पार्ट है, थर्टी नाइन फोर्टी में आपको आर पार्ट यहाँ पे फिर, फिर नहीं रहता है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन देखें किस चैप्टर से आपको कितने मार्क्स आ जाएंगे, तो पहले आपको रियल नंबर वाला यूनिट है, इसमें आपको चार मार्क्स आने वाले, इसमें आपको दो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ जाएंगे और एक दो मार्क्स वाला क्वेश्चन आ जाएगा। उसके बाद पॉलिनोमियल से आपको चार मार्क्स आ जाने वाले हैं, चार में से तीन मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आएगा और एक मार्क्स वाला ऑब्जेक्टिव टाइप एक क्वेश्चन आ जाएगा। उसके बाद लीनियर इक्वेशन की बात करें, इसमें आपको छह मार्क्स आ जाएंगे टोटल, छह में से तीन मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आ जाएगा, दो मार्क्स वाला एक आ जाएगा और एक मार्क्स वाला एक ऑब्जेक्टिव आपको आ जाएगा। उसके बाद अ, उसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशंस की बात करें, इसमें आपको आठ मार्क्स वाले क्वेश्चन मतलब आठ मार्क्स टोटल आ जाएंगे। इसमें आपको चार मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आ जाएगा, तीन मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आ जाएगा और एक मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आ जाएगा। उसके बाद अर्थमेटिक्स की बात करें, अर्थमेटिक्स में से आपको पाँच मार्क्स आ जाएंगे, पाँच में से तीन मार्क्स वाला एक आ जाएगा, एक मार्क्स वाला एक और एक मार्क्स वाला एक, यानी कि तीन मार्क्स वाला एक और दो आपको ऑब्जेक्टिव यहाँ पे रहने वाले हैं। उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री की यहाँ पे अगर हम बात करें, ट्रिग्नोमेट्री में सबसे ज़्यादा यहाँ पे आठ सात मार्क्स हैं, यहाँ पे सात में से तीन मार्क्स वाला एक आ जाएगा, दो मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आ जाएगा और दो यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आने वाले हैं। उसके बाद एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, इसमें यहाँ पे आपको पांच मार्क्स आने वाले हैं, चार मार्क्स वाला लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन एक आ जाएगा और एक आपको एमसीक्यू रहने वाला है। उसके बाद कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री की बात करें, छह मार्क्स यहाँ से आपको आ जाएंगे, लॉन्ग आंसर चार वाला को एक क्वेश्चन आ जाएगा और दो आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ जाएंगे। ट्रायंगल्स की बात करें, इसमें आपको छह मार्क्स आने वाले हैं, चार मार्क्स वाला लॉन्ग आंसर टाइप एक और एक एक आपको जो है वो ऑब्जेक्टिव इसमें दो आने वाले हैं। सर्कल्स की बात करें, इसमें आपको पांच मार्क्स टोटल रहने वाले हैं, पांच में से आपको तीन मार्क्स का एक आ जाएगा और दो आपको यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स आने वाले हैं। कंस्ट्रक्शन की बात करें, चार मार्क्स आपको इससे रहने वाले हैं और चार मार्क्स वाला लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन इससे डेफिनेटली आपका आता है। उसके बाद एरिया की बात करें यहाँ पे, इसमें आपको चार मार्क्स रहने वाले हैं, तीन मार्क्स वाला एक और एक मार्क्स वाला एक जो है यहाँ पे आपको क्वेश्चन आने वाला है। उसके बाद सरफेस एरिया की बात करें, छह मार्क्स आपको इससे आने वाले हैं, इसमें तीन मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आ जाएगा, दो मार्क्स वाला शॉर्ट आंसर टाइप एक क्वेश्चन आ जाएगा और ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन यहाँ पे आपको एक रहने वाला है। उसके बाद प्रोबेबिलिटी की बात करें, इसमें आपको चार मार्क्स आने वाले हैं, चार में से दो मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आ जाएगा, एक मार्क्स वाला और एक मार्क्स, यानी कि दो मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आ जाएगा और दो यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ जाएंगे। उसके बाद स्टैटिक्स की बात करें, इसमें आपको छह मार्क्स आने वाले हैं, छह में से चार मार्क्स वाला लॉन्ग आंसर टाइप एक आ जाएगा और दो मार्क्स वाला यहाँ पे एक आ जाएगा। तो टोटल यहाँ पे आपको जो है वो पंद्रह यूनिट में से एटी मार्क्स आने वाले हैं। अब यहाँ पे बात आ जाती है आपकी लॉन्ग आंसर टाइप किस किस से आ जाएंगे, वो मैं आपको दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ। पहला आपको जो है एप्लीकेशन टू ट्रिग्नोमेट्री से आ जाएंगे, दूसरा आपको जियोमेट्री से एक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आ जाएगा, उसके बाद कंस्ट्रक्शन से आपको एक लॉन्ग आंसर टाइप आ जाएगा और एक आपको प्रोबेबिलिटी से आने वाला है और उसके साथ एक यहाँ पे आपको इक्वेशन से, लीनियर इक्वेशन से एक क्वेश्चन आपको आने वाला है। तो टोटल यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दो तीन चार और पांच आपको जो है वो चार मार्क्स वाले क्वेश्चन यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आने वाले हैं। बाकी इसका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह हैं वो यहाँ पे वीडियो पास करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नहीं तो आप टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर दो, वहाँ पे मैं आपको इसका पीडीएफ डायरेक्टली भेज दूंगा, आप वहाँ से जाके खुद इसको डाउनलोड कर देना, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा, उधर से भी जाके आप इसका पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर।